Hello all and welcome back again to Recognition IAS. UPSC 2025 के लिए geography optional की शुरुआत एक नए सिरे से फिर से करते हैं। तो आप लोगों ने जो पास्ट ईयर के क्वेश्चंस देखे होंगे या पेपर को एनालाइज किया होगा, तो पेपर को देखने के बाद में एक बात तो समझ में आ जाती है कि बेसिक काफ़ी स्ट्रांग रखना है। दूसरी चीज़, जो कंसेप्ट्स हमारे geography optional में है, जो पेपर नंबर वन में है, जो पेपर नंबर टू में है, geography के जो ज्योग्राफर्स हैं उनके कंट्रीब्यूशन, इन सभी चीज़ों को साथ ही साथ में जो भी करंट में चीज़ें चल रही हैं, इन सभी चीज़ों को एक साथ मिला करके तब हमें अपने आंसर में लिखना होता है। ऑब्वियसली इसके लिए काफ़ी कुछ प्रैक्टिस की ज़रूरत है, काफ़ी अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत है और सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो है अपनी नॉलेज इन्हेंसमेंट करना। सारी चीज़ें एक जगह पर नहीं अवेलेबल हैं, अलग-अलग जगहों से काट छाट करके फिर एक जगह पर लिखना होता है। इसमें अलग-अलग कंट्रीब्यूशन geography में किस तरीके से किस टॉपिक को कहाँ पर ऐड करना है, किस ज्योग्राफर के कंट्रीब्यूशन को कहाँ पर हमें जोड़ना है, ये सारी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। और ये पेपर को देखने के बाद में और ज़्यादा समझ में आ जाता है कि क्या रिक्वायरमेंट है UPSC की। और इसी को लेकर के हालांकि अभी तक जो हम लोगों ने Discussion किया था वो काफ़ी रैपिड रिवीजन के फॉर्मेट में था, लेकिन अब चूंकि अच्छा खासा टाइम है और अभी एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन करने का ये काफ़ी बेस्ट टाइम भी है, चाहे वो बिगिनर हो या फिर एडवांस लेवल के लोग हों या किसी ने अभी तक अपीयर नहीं किए हों पेपर में, या फिर जिन लोगों ने मेंस अपीयर हो रखे हैं, उन सभी लोगों को एक नए सिरे से वापस से शुरुआत करने की ज़रूरत है, क्योंकि कहीं ना कहीं प्रैक्टिस तो फिर से आपको स्क्रैच से ही स्टार्ट करनी चाहिए। और इसके लिए एक फाइव मंथ का प्लान डिजाइन किया गया है। फाइव मंथ में क्या शेड्यूल ऑफ द क्लासेस होंगी, Daily Answer Writing Practice किस तरीके से होगी, Test Series और उसके डिस्कशंस की detail, personal guidance and mentorship कई लोग जो डिमांड कर रहे थे उसके बारे में भी हम लोग इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि जो हमारा शेड्यूल है, तो शेड्यूल में इस बार हम लोग शुरू करने वाले हैं physical geography से। अभी तक जो हम लोगों ने Discussion किया था human geography से किया था, तो इस बार हम लोग जरा शुरुआत करते हैं physical geography से। physical geography में जो टॉपिक्स हैं geomorphology, climatology, oceanography, biogeography and environment geography. अब चूंकि यहां पर ये जितने भी टॉपिक्स हैं ये सब साइंटिफिक टॉपिक्स हैं और इसमें अंडरस्टैंडिंग और ग्रेटर डेप्थ, ज्यादा नॉलेज की जरूरत होती है। इसमें फिजिक्स के साथ में कैसे हमें कनेक्ट करना है, क्या डेवलपमेंट हुई है और अभी क्या हमारी करंट में रिसर्च चल रही है, इन सभी चीजों को हमें यहां पर डिस्कस करना होता है। इसके लिए एक एक्सपेक्टेड शेड्यूल्ड टाइम है कि इस शेड्यूल्ड फ्रेम में हम लोग इस पूरे टॉपिक को कवर कर लेंगे। सेकंड जो पार्ट हम लोग डिस्कस करेंगे वो रहेगा पेपर नंबर टू की physical geography, क्योंकि कहीं ना कहीं पेपर नंबर वन की जितने भी डिस्कशंस हम लोगों ने किए हैं वो पेपर नंबर टू में भी हम लोग यूज कर सकते हैं, जिसमें हमारे पास में टॉपिक्स आ जाते हैं physical aspect of India, drainage of India, climate of India, resource of India and agriculture of India. इसके लिए भी अगेन एक शेड्यूल्ड टाइमिंग है।
इसके अलावा पेपर नंबर वन में फिर आती है हमारी second part, that is human geography. Human geography में perspective in human geography, model theories and laws, population and settlement geography, economic geography and regional development and planning. अगर आप लोगों ने पेपर देखा होगा तो इस बार human geography जो पार्ट आई थी उसमें रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग के काफी डिटेल्ड एस्पेक्ट थे और साथ ही साथ में जो भी चीजें थी वो हम लोगों ने हालांकि उस समय के क्लासेस में कवर कर लिया था। थोड़ा सा टाइम human geography में स्पेशली हम लोग ज़्यादा देंगे क्योंकि कहीं ना कहीं थोड़ा यहाँ पर ज़्यादा डिटेल्ड Discussion करना होता है और यहाँ पर कई लोगों को अंडरस्टैंडिंग में भी प्रॉब्लम आती है, तो इसमें हम लोगों ने ज़्यादा टाइम दिया और यहाँ पर ज़्यादा और ज़्यादा डेप्थ में जाकर के हम लोग डिस्कस करेंगे और बेहतर कनेक्ट बनाने की कोशिश करेंगे और कुछ और जो बुक्स अवेलेबल हैं उन बुक्स को भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। पेपर नंबर टू के human geography को फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे, जिसमें हमारा cultural aspect and settlement in India, trade transport and communication, industry of India, regional development and planning of India और लास्ट में हमारे पास में political aspect of India and contemporary aspects होंगे। अगर इस पूरे शेड्यूल्ड टाइमिंग को अगर आप देखेंगे तो it is near about 140-150 days, जो लगभग लगभग वही आपके पांच महीने के आसपास में बन जाता है। अगर हम अक्टूबर से शुरुआत करेंगे तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, फरवरी के एंड एंड में हमारा ये पूरा geography optional पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका होगा। और बहुत ज़्यादा एक ही दिन में बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। 45 टू 50 मिनट की क्लास हम लोग करेंगे और फिर इसके बाद से एक घंटे की आप लोग रिवीजन और जो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस वगैरह है वो करिएगा। अगर आप दिन में तीन घंटे optional को निकालते हैं तो ये पाँच महीने अपने आप में मोर देन सफिशियंट है इस optional को अच्छे तरीके से बिगिनर से लेकर के एडवांस लेवल तक को करने के लिए। इसके बाद से बस आपको अपना रिवीजन करना रहेगा और फिर एग्जाम के लिए आप गुड टू गो हो जाएंगे। इस Discussion के दौरान में हम लोग Daily Answer Writing Practice करेंगे, उस प्रैक्टिस क्वेश्चन को डिस्कस भी करेंगे और पास्ट ईयर के जो क्वेश्चंस आए हुए हैं उनको हम लोग एक बेस बना करके उसी पर हम लोग Discussion करेंगे। तीसरी जो चीज थी वो थी Test Series को लेकर के। अब Test Series के लिए जो प्लान है वो अगेन इसी, इसी सीक्वेंस में ही हम लोग Test Series को भी डिस्कस करेंगे, जिसमें हम लोग पहले पेपर नंबर वन का जो फिजिकल एस्पेक्ट है physical geography, फिर पेपर नंबर टू के physical geography, human geography and paper two की human geography हम लोग इस तरीके से टेस्ट भी करते जाएंगे। इस दौरान में कई लोगों को ऐसा होता है कि उन्हें पर्सनल Mentorship की जरूरत पड़ती है या फिर एक गाइडेंस की जरूरत पड़ती है। गाइडेंस की जरूरत दो तरीके से पड़ती है। एक, या तो वो थोड़ा डिप्रेशन में चले जाते हैं, समझ में नहीं आता है कि यह क्या किया जाए आगे, कैसे प्रिपरेशन करें, कई दिन काफ़ी लो फील होता है, तो उसके लिए भी एक गाइडेंस की ज़रूरत पड़ती है। और दूसरी ज़रूरत पड़ती है Mentorship के लिए, क्योंकि हर एक टॉपिक हर एक बंदे के लिए एक इक्वल लेवल का नहीं होता है। कुछ लोगों की अंडरस्टैंडिंग किसी एक टॉपिक में बहुत अच्छी होती है और किसी में कहीं ना कहीं वो काफ़ी कम होती है और फिर उसमें इंटरेस्ट भी नहीं आता है।
तो उस अनइंटरेस्टेड पार्ट को भी कैसे टैकल किया जाए, ऑब्वियसली ये काफ़ी डिफर करेगा person to person, aspirant to aspirant, और यहीं पर कहीं ना कहीं Mentorship और जो Personal Guidance है उसकी जरूरत पड़ जाती है। कुछ लोगों की आंसर राइटिंग एबिलिटी काफ़ी अच्छी होती है, कुछ लोगों को वो डेवलप करनी पड़ती है प्रैक्टिस के जरिए। यहाँ पर भी एक पर्सनल Mentorship की जरूरत पड़ती है। तो ये सारा कोर्स इसी हिसाब से डिजाइन किया गया है कि जो पेपर की रिक्वायरमेंट है उस पेपर की रिक्वायरमेंट को बेसिक से स्टार्ट करके एडवांस लेवल तक हम लोग सारी बातों को डिस्कस कर लें, जिससे ना सिर्फ हमारे पेपर में अच्छे मार्क्स आए बल्कि एक कॉन्फिडेंस भी रहे। आपको geography पढ़नी नहीं, geography दिखनी चाहिए, ऐसा आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर लेना होता है। अब इसमें और क्या चीज़ें हम लोग कर सकते हैं, इसमें हम लोग कर सकते हैं जो आपकी Standard Books हैं उस Standard बुक का हम लोग जिस्ट डिस्कस करते रहेंगे। जो भी करंट Magazines वगैरह होती है उन Magazines को भी लिंक करते रहेंगे। और तीसरी चीज, कुछ रिसर्च जो चल रही है उस रिसर्चेस को भी हम लोग यहां पर ऐड करेंगे और कुछ आपस में जो अपनी अंडरस्टैंडिंग है उस अंडरस्टैंडिंग को भी अलग-अलग फॉर्मेट में लिंक करके फिर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इस तरीके से हम लोग ये फॉलो करने वाले हैं, इस शेड्यूल को फॉलो करने वाले हैं। अब इस पूरे डिटेल के बारे में यहां पर आपको फी स्ट्रक्चर दिए गए हैं। Geography optional की जो लाइव क्लासेस होंगी 8 बजे से होंगी इवनिंग में, जो हम लोग शाम में 8 बजे से करते हैं। क्लासेस लाइव होंगी, कोशिश वैसे लाइव की रहेगी, कभी-कभी हो सकता है रिकॉर्डेड फॉर्मेट में भी आपको मिले, लेकिन खैर कोशिश रहेगी कि लाइव क्लासेस रहे। जो लाइव क्लासेस रहती है वो लाइव क्लासेस फ्री होती है, अवेलेबल होती है, पब्लिक होती है, सबके लिए होती है। लाइव क्लास के बाद में अगर आप एक्सेस करना चाहते हैं मटेरियल के साथ में या विदाउट मटेरियल के साथ में, तो फिर आप यूट्यूब की मेंबरशिप ले सकते हैं। यूट्यूब की मेंबरशिप हमारे द्वारा मैनेज नहीं की जाती है, ये यूट्यूब खुद मैनेज करता है। तो इन केस अगर आपको मेंबरशिप में कोई प्रॉब्लम होती है या मेंबरशिप के बाद में कुछ इश्यूज वगैरह आते हैं, कैंसिलेशन वगैरह करनी होती है, तो फिर आप डायरेक्टली यूट्यूब के थ्रू ही कर सकते हैं और वहीं पर जाकर के यूट्यूब से ही उसकी जो भी डिटेल, जो भी क्वेरी करनी है वो आप डायरेक्टली कर सकते हैं। इसमें हमारे मैनेजमेंट का कोई रोल नहीं होता है। दूसरा है geography optional स्टडी मटेरियल। कुछ लोगों को स्टडी मटेरियल, शॉर्ट नोट्स वगैरह की जरूरत पड़ती है, तो दे कैन इनरोल थ्रू अलग-अलग तरीके से कर सकते हैं। Geography optional Test Series के लिए भी दो मॉड्यूल हैं, जहां पर एक आप विदाउट मॉडल आंसर के लिए एनरोल कर सकते हैं, दूसरा विद मॉडल आंसर के साथ में एनरोल कर सकते हैं। और चौथी चीज है हमारी Personal Guidance and Mentorship। इस बार Personal Guidance and Mentorship के लिए कोई फी नहीं रखी गई है, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ भी सके और दूसरा एक अंडरस्टैंडिंग भी डेवलप हो, एक कम्युनिकेशन डेवलप हो, जिससे कि जो आपकी प्रॉब्लम है पहले उस प्रॉब्लम तक हम लोग पहुंच पाए और जो प्रॉब्लम आपकी है उसको सही तरीके से टैकल भी किया जा सके। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े, इसके लिए फिलहाल इस चीज़ को अभी फ्री ऑफ कॉस्ट रखा गया और जिससे कि एक थोड़ा सा आप लोगों को और बेहतर अंडरस्टैंडिंग भी डेवलप होती जाए, ज़्यादा कंट्रीब्यूशन जिस तरीके से भी हम लोग कर सकेंगे वो पॉसिबल तरीके से हम लोग यहाँ पर करने की कोशिश करेंगे। जिन लोगों ने ऑलरेडी Test Series ले रखे हैं अभी तक, जिन लोगों ने Test Series ले रखे हैं, डजेंट मैटर उन्होंने टेस्ट अटेम्प्ट किया है या नहीं किया है, they can restart their test, वो अपने टेस्ट को वापस से रीस्टार्ट कर सकते हैं लिखना। ये आप जब Test Series लिए थे उस समय भी बताया गया था कि आप वापस से Test Series को एक दो बार खुद से भी लिख सकते हैं। तो Test Series की ऐसी कोई लिमिटेशन, टाइम फ्रेम कुछ भी नहीं है। आप जब स्टार्ट करना चाहें तब आप स्टार्ट कर सकते हैं, जब लिखना चाहें तब लिख सकते हैं, जब आप फीडबैक की जरूरत पड़े तब आप फीडबैक ले सकते हैं। बार बार वापस से री इनरोल करने की जरूरत नहीं है। एक बार आपने ले लिया है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। आपके पास में आपका गूगल क्लासरूम कोड है, गूगल क्लासरूम है, आप वहां से जा करके टेस्ट अटेम्प्ट करिए। टेस्ट के बाद आप अपने फीडबैक दीजिए, फीडबैक देने के सॉरी अपना जो आंसर है वो दीजिए, फीडबैक दिया जाएगा, Personal Guidance की जाएगी और जो Discussion ऑफ द टेस्ट है वो Discussion भी कर लिया जाएगा। जो लोग मॉडल आंसर के साथ में किए उनको मॉडल आंसर भी मिलेगा और जो विदाउट मॉडल आंसर वाले हैं वो आपकी जो इवैल्यूएशन, फीडबैक, Mentorship है वो सब आपको यहाँ पर मिलेगी। इनकेस अगर कोई क्वेरी होती है तो आप इस WhatsApp या फिर कॉल डिटेल के थ्रू भी अपनी जो भी क्वेरी है, जो भी क्वेश्चंस है उसको पूछ सकते हैं। फर्स्ट नंबर प्रेफरेबल है, जो पहला नंबर है वो प्रेफरेबल है। इसके अलावा आप ईमेल या वेबसाइट के थ्रू भी एक्सेस कर सकते हैं। वेबसाइट के थ्रू जा करके आप जो भी कोर्सेज हैं वो इनरोल कर सकते हैं और जहां पर भी आपको इन केस अगर कहीं प्रॉब्लम होती है या फिर कहीं पर कोई डाउट होता है तो आप ईमेल या फिर कॉल करके पहले कंफर्म कर लीजिए एंड then फिर उसके बाद से जो भी इनरोलमेंट वगैरह करनी है फिर इनरोलमेंट करिए। तो फिलहाल यहाँ पर आज सारी डिटेल आप लोगों को बता दी गई है। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास से और Discussion स्टार्ट करेंगे geomorphology के टॉपिक से। geomorphology से पहले कुछ छोटे मोटे चुटुर पुटुर वाले टॉपिक हैं जहां पर हम लोग बात करेंगे यूनिवर्स की, स्टार फॉर्मेशन की और तमाम और भी छोटी छोटी जो चीज़ें हैं। हालांकि एग्जाम के लिए उतना रेलेवेंट नहीं है, लेकिन just for the completion of the topic and for the completion of the subject हम लोग ये काम करेंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और फिर वहां पर लाइव क्लास में Discussion करते हैं। टाइमिंग है आठ बजे इवनिंग से, कल से हम लोग सारी क्लासेस करना शुरू करेंगे। आज ये डिटेल्ड स्ट्रक्चर दे दिया गया है, तो प्रिपेयर कर लीजिए अपने आप को, अपने नोट्स खरीद करके ले आ लीजिए, वापस से अपने ए फोर शीट को अपने भर लीजिए, पेन तैयार कर लीजिए। कल से शुरू करेंगे हम लोग अपना Discussion और जितना इंटरैक्टिव आप बना सकते हैं उतना इंटरैक्टिव बना करके जो भी आपको डाउट होते हैं, जहां पर भी आपको प्रॉब्लम होती है, जिस भी पॉइंट पर आपको अंडरस्टैंडिंग में प्रॉब्लम है, समझ नहीं आ रहा है, वो सारे पॉइंट कल हम लोग डिस्कस करेंगे और फिर उसके बाद से आगे कोर्स को कंप्लीट करेंगे। तो फिर मिलते हैं कल की क्लास में। Till then good bye, thank you so much, bye bye.